दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप बेहद आसान वशीकरण कर सकते हैं। जी हाँ, वो भी सिर्फ आपको ज़रूरत है एक पेन की, और कैसे आप कर सकते हैं किसी भी पुरुष को, किसी भी महिला को, किसी भी इंसान को आप अपने वश में कर पाएंगे। जी हाँ, तो आपको एक मंत्र है जो याद रखना है और आप अपने हाथ पर, जी हाँ, अपने हाथ पर आपको उस व्यक्ति का नाम लिखना है जो जिसे आप करना चाहते हैं अपने वश में। बस आपको करना क्या है, आपको मंत्र है ओम क्लीम कृष्णाय नमः। इस मंत्र का उच्चारण करना है और अपनी उंगली पर, जी हाँ, अपने हाथ की इस उंगली पर आपको लिखना है उस व्यक्ति का नाम जिसे आप करना चाहते हैं अपने वश में। तो आप अपने हाथ की एक उंगली पर लिखें उस व्यक्ति का नाम जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। उस व्यक्ति का नाम लिखकर आपको बस एक दिन तक, जी हाँ, 24 घंटे तक आपको उस व्यक्ति का नाम आपके हाथ पर होना चाहिए। और दिन भर में आपको 55 बार, जी हाँ, आप किसी का भी नाम लिख सकते हैं जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। बस आपको इस उंगली का इस्तेमाल करना है, इस उंगली पर आपको उस व्यक्ति का नाम लिखना है और उसके बाद वो व्यक्ति आपके वश में होगा। तो आपको दिन भर में इस मंत्र का उच्चारण करना है सिर्फ और सिर्फ 108 बार। और 108 बार मंत्र का उच्चारण करते समय आपको इस पर फूंकना है, उंगली पर फूंकते जाइए और मंत्र का उच्चारण करते जाइए। मंत्र बेहद आसान है, ओम क्लीम कृष्णाय नमः। ये श्री कृष्ण का मंत्र है। कहा जाता है कि एक तरह से मोहिनी वशीकरण की तरह ये कार्य करता है। तो आप भी इस तरह से हाथ की उंगली पर नाम लिखकर कर सकते हैं किसी को भी अपने वश में। आज ही आप इस उपाय को करके देखिए और आप यकीन नहीं मानेंगे, कुछ ही मिनटों में, कुछ ही मिनटों में जैसे ही आपका वशीकरण का जो उपाय है वो खत्म होगा, वैसे ही वो व्यक्ति आपके वश में होगा। आपको या तो कॉल करेगा या फिर आपसे मिलने के लिए बेताब हो जाएगा। तो आप इस उपाय को जरूर करें और हमें बताएं हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर कि आपको इसका फायदा हुआ या नहीं, उस व्यक्ति ने आपको कॉल बैक किया या नहीं, वो व्यक्ति आपसे मिलने आया या नहीं, ये जरूर बताइएगा। तो धन्यवाद भक्तों, हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।